सर्दियां आते ही रेलगाड़ियों का देर से चलना भी शुरू हो गया। अभी तक चौवन ट्रेनों के कोहरे की वजह से रद्द होने की खबर है। रेलगाड़ियों में खास तरह के डिवाइस लगाए जाने के बावजूद कोहरे के मौसम में रेलें वक्त के रेल की पाबंद नहीं हो पा रही हैं, क्योंकि जीपीएस तकनीक की मदद से fog सेफ डिवाइस केवल यह बता पाता है कि रेलगाड़ी से रेलवे सिग्नल कितनी दूरी पर है।
सिग्नल आने वाला होता है तो वो कितनी दूर है हमारे लोको से, हमारे इंजन से, लोको पायलट की नजर से लगभग कितना दूर है, वो इस पे फ्लैश होता है इसके डिस्प्ले पे।
लेकिन यह पता नहीं चल पाता कि सिग्नल लाल होगा, हरा होगा या पीला, यानी विजिबिलिटी जितनी कम होगी ड्राइवर को सिग्नल का उतनी ही देर से पता चलेगा। हालांकि इस तरह के डिवाइस हर ट्रेन में लगाए जाते हैं।
मेल का है, पैसेंजर का है, राजधानी है, शताब्दी है, कोई सी भी गाड़ी है, चाहे मालगाड़ी है, ड्राइवर की ऑन ड्यूटी करने के साथ ही एक ये इंस्ट्रूमेंट ड्राइवर साहब को उपलब्ध करा दिया जाता है।
बड़ी संख्या में ट्रेनें कोहरे की वजह से अपने तय समय से देरी से चल रही हैं, जिसकी वजह से स्टेशनों पर यात्री घंटों तक अपनी रेलगाड़ी का इंतजार करने के लिए मजबूर हैं, जबकि कोहरे का मौसम फरवरी तक बना रह सकता है। मतलब यह कि मौसम की मार ट्रेनों पर अभी डेढ़ महीना और बनी रहेगी, जिसकी वजह से पहले से अस्सी रेलगाड़ियां बंद की जा चुकी हैं। ये अस्सी रेलगाड़ियां वो हैं जो रोज चलने वाली हैं। इनके अलावा सौ से ज्यादा ऐसी रेलगाड़ियां हैं जो लगातार देरी से ही चल रही हैं। बहुत सारी ट्रेनें ऐसे हैं जिनकी जिनके रूट बदले जा चुके हैं। इनमें कुछ का तो रूट ही छोटा किया जा चुका है। रेलवे पिछले कई साल से ऐसी तकनीक पर काम करने की कोशिश में है जिससे कोहरे का असर रेलों पर ना हो, लेकिन ऐसा कोई रास्ता अब तक नहीं मिल पाया।